Welcome to our YouTube channel Knowledge Rising Hub. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी चैनल में नई वीडियो आए तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए।
एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं आप सब ठीक होंगे। तो जो हमारा आरपीएफ चल रहा है, स्पेशल क्लास चल रही है, आज उसका पार्ट थ्री है। ये क्वेश्चन सारे एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। So the first question is Sultan Azlan Shah Cup is associated with which game? Sultan Azlan Shah Cup किस खेल से संबंधित है? फील्ड हॉकी से, जो कि 1983 से ये कप स्टार्ट हुआ था, ठीक। और हाँ, दूसरी बात, मेरे चैनल की एप्लीकेशन आ गई, आपको पता है न्यू ऐप हो गई है, जिसने नहीं डाउनलोड करा जल्दी से जाके डाउनलोड करो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी उसमें ग्रुप डी चल रहा है, ग्रुप डी के ऑफर्स चल रहे हैं, बहुत ही चीपेस्ट रेट पे चल रहे हैं ऑफर, ठीक है। तो आप जल्दी से जाके वो बाय करिए और डाउनलोड करिए ऐप को, ठीक। So the second question is, which machine is used to accelerate charge particle or ions to high energies? आवेशित कणों या आयनों को उच्च ऊर्जा में गति देने के लिए किस मशीन का उपयोग किया जाता है? साइक्लोट्रॉन का, ठीक। अवशेषित कणों या आयनों को उच्च ऊर्जा में गति देने के लिए, मतलब एसिलरेट करने के लिए साइक्लोन मशीन का उपयोग किया जाता है। और ये इन्वेंट की गई थी एर्नेस्ट ओ लॉरेंस के द्वारा 1934 में, ठीक, 1934 में। नेक्स्ट है, which one of the following river is an antecedent river? निम्नलिखित में से कौन सी नदी एक पूर्ववर्ती नदी है? Indus river is a antecedent river, ठीक है। अगर हम इसके बारे में थोड़ी और बात करें कि एंटीसीडेंट रिवर और कौन कौन सी हैं, क्या होती हैं, वो सब मैं बताती हूँ, ठीक है। तो एक तो इंडस है, बाकी सतलज है, सारुज है, सारजू है, ठीक है, जिसको काली नदी भी कहा जा सकता है, अरुण है, तिस्ता है और ब्रह्मपुत्र हैं। ये सारी एंटीसीडेंट रिवर्स हैं, ठीक। नेक्स्ट है, Ural mountain and Ural river separated Europe from. Ural पर्वत और यूराल नदी यूरोप को अलग करती है किससे? एशिया से। तो जो अपना यूराल पर्वत है, यूराल नदी है, वो यूरोप को एशिया से अलग करती है, ठीक। नेक्स्ट है, when was the constituent assembly form in India? Bharat में संविधान सभा का गठन कब हुआ था? 1946 में भारत में संविधान सभा का गठन हुआ था। नेक्स्ट है, who among the famous ruler belong to Tuluva dynasty? प्रसिद्ध शासकों में कौन तुलुव वंश से संबंधित है? तो अपने कृष्णदेव राय, जो कृष्णदेव राय हैं वो तुलुव वंश से संबंधित है। एक्चुअली हुआ क्या, तुलुव नरसा नायक विजयनगर साम्राज्य में तुलुव वंश के संस्थापक थे और उसमें जो कृष्णदेव राय हैं वो विजयनगर साम्राज्य के सबसे महान शासक हुआ करते थे, ठीक।
नेक्स्ट है an imaginary line passing through the pole and centre of curvature of the spherical mirror और लेंस इज कॉल्ड. गोलीय दर्पण या लेंस के ध्रुव वक्रता केंद्र से गुजरने वाली एक काल्पनिक रेखा को डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक, गोलीय दर्पण या लेंस के ध्रुव वक्रता केंद्र से गुजरने वाली काल्पनिक रेखा को प्रिंसिपल एक्सिस कहा जाता है। नेक्स्ट है अपना which part of the constitution deal with the trade, commerce and intercourse within the territory of India. संविधान का कौन सा हिस्सा भारत के क्षेत्र में व्यापार, वाणिज्य और समागम से संबंधित है? अपना पार्ट थर्टीन, जो पार्ट थर्टीन है वो trade, commerce and intercourse within the territory of India से रिलेटेड है। ये आर्टिकल तीन सौ एक से तीन सौ सात के बीच में आता है। ठीक, नेक्स्ट है under which article of the Indian constitution the president promulgates और ऑर्डिनेंसेस। भारत के संविधान किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति आदेश जारी करता है? जो राष्ट्रपति आदेश है वो एक सौ तेईस आर्टिकल के अंडर आता है। ठीक, नेक्स्ट है which of the following soil is also known as regur soil. निम्नलिखित में से किस मिट्टी को रेगोर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है? ब्लैक सॉइल को। ब्लैक सॉइल को रेगोर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। और जो ब्लैक सॉइल है वो कहाँ कहाँ मिलती है? Black soil mainly Gujarat, Maharashtra, Karnataka, Madhya Pradesh, इन जगह पे मिलती है। ठीक, नेक्स्ट है the point in the orbit of planet, asteroid और comet when it is farthest from the sun is called. किसी ग्रह, क्षुद्र ग्रह या धूमकेतु की कक्षा में वह बिंदु जहाँ वह सूर्य से सबसे दूर होता है क्या कहलाता है? एल्फिलियन, उपसौरिका कहलाता है। ठीक, फार्देस्ट फ्रॉम द सन, जो फार्देस्ट फ्रॉम द सन है वो क्या है अपना? एलिफिलियन। ठीक है, पेरीहीलियन क्या है? पेरीहीलियन है closest to the sun, closest to the sun. ठीक है, अपोगी क्या है? The point of the orbit farthest to the earth, farthest to the earth. Perigee क्या है? Closest to the earth, closest to the earth. ठीक है, पेरीगी, एपोगी ये दोनों अर्थ से रिलेटेड हैं। एफिलियन, पेरीहीलियन ये दोनों सन से रिलेटेड है। Which one of the following is an Indian research station in Antarctica. निम्नलिखित में से कौन अंटार्कटिका में एक भारतीय अनुसंधान केंद्र है? देखो अंटार्कटिका में भी एक इंडियन रिसर्च स्टेशन है जिसका नाम मैत्री है। ठीक है, तो मैत्री अपना इंडियन रिसर्च स्टेशन है अंटार्कटिका। नेक्स्ट है the credit of proposing the first blueprint of Indian planning is given to. भारतीय योजना का पहला खाका प्रस्तावित करने का श्रेय किसको जाता है? अपने एम विश्वेश्वरैया जी को।
ठीक, तो जो भारतीय योजना का पहला ब्लूप्रिंट है वो एम विश्वेश्वरैया को जाता है, उसका पूरा का पूरा श्रेय। नेक्स्ट है What is the potential difference that develop between the electrode and electrolyte called? Electrode और इलेक्ट्रोलाइट के बीच विकसित होने वाली संभावित अंतर को क्या कहा जाता है? तो जो इलेक्ट्रोड और इलेक्ट्रोलाइट के बीच पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होता है उसको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहा जाता है। नेक्स्ट है pre monsoon showers occurring in Kerala and Karnataka are known as. Kerala और कर्नाटक में होने वाली प्री मानसून वर्षा क्या कहलाती है? मैंगो शावर्स कहलाती है, आम्र वर्षा कहलाती है। ठीक है, जो प्री मानसून है बारिश को अक्सर आम की बारिश कहा जाता है, जिसमें हल्की बारिश से लेकर गरज के साथ भारी बारिश होती है। ये बंगाल की खाड़ी में विकसित होने वाली आंधी के कारण होता है। ठीक है, नेक्स्ट है Vamsadhara water dispute tribunal involve in which state? Vamsadhara जल विवाद न्यायाधिकरण में कौन सा राज्य शामिल है? अपना उड़ीसा है और आंध्र प्रदेश है। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के बीच ये वामधारा जो या वंशधारा के नदी का बंटवारा की बात हुई है। अब आंध्र प्रदेश वाले बोलते हैं नदी पे नराड़ी पुल बनाना चाहते हैं वो, ठीक है, जिसमें वो उड़ीसा वालों की सहमति चाहते हैं। तो यही डिस्प्यूट चलने में है। ठीक, तो उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के बीच में है। नेक्स्ट है the ideal of liberty, equality and fraternity in our preamble are taken from which institution? हमारी प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदर्श किस संविधान से लिए गए हैं? फ्रांस से लिए गए या फ्रेंच से लिए गए हैं। फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी लिया गया है। नेक्स्ट है in angiosperm the phenomena of producing more than one embryo in their seed is called. आवृतबीजी में उनके बीज में एक से अधिक भ्रूण पैदा करने की घटना क्या कहलाती है? पॉलीएम्ब्रॉय कहलाती है। ठीक है, और इसका एग्जाम्पल है जैसे सिट्रस। ठीक, मोर देन वन एम्ब्रॉय जो प्रोड्यूस करता है पॉलीएम्ब्रॉय कहलाता है। नेक्स्ट है which one of the following places is called spiritual capital of India? निम्नलिखित में से किस स्थान को स्पिरिचुअल मतलब आध्यात्मिक राजधानी कहा जाता है? अपने वाराणसी को। ठीक है, वाराणसी को स्पिरिचुअल कैपिटल कहा जाता है इंडिया का। नेक्स्ट है the great dividing range is located in which of the following country? Great dividing range निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? अपने ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में। ठीक, तो जो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है वो ऑस्ट्रेलिया में सिचुएटेड है। नेक्स्ट है which substance alter the rate of chemical reaction and remain isolated chemically during the reaction? कौन सा पदार्थ रासायनिक प्रतिक्रियाओं की दर को बदल देता है और प्रतिक्रिया के दौरान रासायनिक रूप से अलग करता है? कैटालिस्ट। तो जो अपना कैटालिस्ट है वो रासायनिक प्रतिक्रियाओं की दर को बदल देता है, ठीक, और प्रतिक्रिया के दौरान रासायनिक रूप से अलग करता है।
नेक्स्ट है the right to profess, practice and propagate a religion comes under which article of Indian constitution. किसी धर्म को मनाने, आचरण करने और प्रचार करने का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? अपने अनुच्छेद 25 में है। ठीक है, 25 में क्या है? Right to profess, practice and propagate a religion. ठीक, अगर हम अदर आर्टिकल की बात करें, आर्टिकल 29 में क्या है? Protection of interest of minorities. ठीक, 23 में क्या है? माइनॉरिटीज की प्रोटेक्शन। ठीक, 23 में क्या है? Prohibition of traffic in human being and force labour. 26 में क्या है? Freedom of manage religious affair. ठीक, नेक्स्ट है who among the following Delhi Sultan is known for his market control policy. Delhi के सुल्तानों में कौन अपनी बाजार नियंत्रण नीति के लिए जाना जाता था? अलाउद्दीन खिलजी। तो जो अलाउद्दीन खिलजी थे वो पहले सुल्तान थे जिनके पास स्थायी सेना थी। उन्होंने दाग, मतलब घोड़ों में जो ब्रांडिंग की जाती है, ठीक, और चेहरा, इसकी प्रणाली शुरू की थी, ठीक है, और यही पहले थे जिनके बाजार नियंत्रण नीति थी जिनके पास। नेक्स्ट है the world happiness report is prepare by. जो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है वो किसके द्वारा प्रिपेयर किया जाता है? United Nation Sustainable Development Solution Network. तो इसके द्वारा U N S D S N के द्वारा वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट प्रिपेयर की जाती है। नेक्स्ट है which is the supreme law making institution in India. Bharat में सर्वोच्च कानून बनाने वाली संस्था कौन सी है? अपनी पार्लियामेंट। जो संसद है वो भारत में सर्वोच्च कानून बनाने वाली संस्था है। तो यहाँ तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन थे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत हेल्पफुल है आप लोग के आने वाले एग्जाम के लिए। तो बने रहना मेरी नेक्स्ट वीडियो से।